स्वर्णिम हिमाचल प्रदेश दृष्टि पत्र 2017 के कार्यान्वयन के लिए गठित मंत्रिमंडल की उप समिति की बैठक शिक्षा मंत्री सुरेश भारद्वाज की अध्यक्षता में आयोजित की गई, जिसमें वन विभाग से संबंधित विभिन्न विषयों पर चर्चा की गई। उन्होंने कहा कि वन हिमाचल प्रदेश की प्राकृतिक धरोहर हैं, जिसके संरक्षण एवं संवर्धन के लिए प्रदेश सरकार प्रतिबद्ध है। प्रदेश में विभिन्न प्रकार की जड़ी बूटियां पाई जाती हैं, जिन्हें केवल स्थानीय हितधारकों द्वारा आय के लिए उपयोग किया जाता है। सुरेश भारद्वाज ने कहा कि इस वर्ष स्थानीय लोगों व अन्य संस्थाओं के सहयोग से चलाए गए पौधारोपण अभियान के अंतर्गत प्रदेश में छब्बीस लाख सैंतालीस हजार एक सौ छियालीस पौधे रोपित किए गए, जिसकी निगरानी की जा रही है। प्रदेश सरकार द्वारा आरंभ की गई विद्यार्थी वन मित्र योजना के अंतर्गत भी पौधारोपण किया जा रहा है। राज्य में सामुदायिक वन संवर्धन योजना के अंतर्गत वनों को रोजगार से जोड़ने और पौधारोपण का कार्य किया जा रहा है। PLTV news bureau report, Shimla.